आप देख रहे हैं दखल न्यूज आरेसेस ने अमिश्याह से कहा साफ सुत्री छबी के लोग चुनाव मैदान में उतारें दीपीजे सिंग ने प्रचार से बनाई दूरी कहा मेरे भाशन से कॉंग्रेस को होता है नुकसान रमन सिंग ने वनाई साल ग्रहा मा बमलेश्वरी के किये दर्शन चतिसगण भेजी जा रही अवेश शराब पकड़ी गई चतरपूर पुलिस ने की कारेवाही और दुर्गा पंडाल में आर्ती के दौरान लगी आग पंडाल जलकर हुआ खाग नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखल न्यूज अब खबरे विस्तार से भोपाल में भाज़पा के राष्ट्रे अद्यक्ष अमिश शाहा ने आरेसस नेताओं से मुलाकात की और चुनाओ को लेकर उन से राइश हुमारी की आरेसस ने अमिश शाहा को कहा कि चुनाओ में साफ छवी के लोगों को ही प्रत्याशी बनाया जाए बीजेपी अद्यक्ष अमिश शाहने बोपाल के अरेरा कॉल ने इस्तिस संग कारेले समिधा जाकर छेत परचारक दीपक बिस्पते सहित अन्य पद्यतिकारियों से मुलाकात की दोनों के बीच विदान सबाच चुनाओ के फीड़बेक पर एक गंटे चर्चा हुई इस दोरान संग निताओं ने अनुशांगिक संगठोनों के फीड़बेक को भाशपा की राष्टी अद्यक्ष शाह के साथ साजा किया इसमें संग के छेत परचारक दीपक बिस्पते और अरुन जेन ने सरकार के मंत्रियों की चवी विदायकों के खिलाफ नाराजगी आदिवासी इलाकों में जैस जैसे संगठोनों का बड़ता प्रवाव और सवर्णों की नाराजगी का समाधाद करने पर जोड़ दिया संग काराले समिजा में शाह के साथ परदेश प्रवारी डॉक्टर विने सहस बुद्दे परदेश अद्यक्ष राके सिंग, संगठन महामंतरी रामलाल, सुबास भगत भी मौजुद थे संग काराले में हुई इस बाच्चित की गंभीरता का अंदाज ऐसी बास से लगाए जा सकता है कि नीचर उतरते ही शाह ने डॉक्टर सहस बुद्दे को किनारे ले जाकर उन से खड़े होके लंबी बास्चित की संग भाच्पा निताओं की इस मुलाकात में परदेश के ताजा राजनितिक हालात का आखलन आसानी से किया जा सकता है संग निताओं की और से साफ दोर पर कहा गया था कि साफ सुत्री शवी के लोगों को चुनाओं में उतारेंगे तो संग के स्वेम स्वेवां को भी भाच्पा का सायुक करतने में आसानी होगी मौजूदा विदायकों की छवी के करण अबजी लोगों की नाराजगी से भी संग ने शा को अवगत करवाया इसके लावा संग निताओं ने विंदि महा कोशल, चंबल महा भारत और मालवा छेतर में अनुशांगिक संगटों नो जुटाए गए फीड़बेक शा को दिये सत्यम शर्मा, दखल नीउस, बोपाल कॉंग्रेश के सीनियर लीडर दिगविजय सिंग खुद से इतने डरे हुए हैं कि उनको लगता है उनके भाषणों से कॉंग्रेश के बोट कर सकते हैं इसलिए उन्होंने इस चुनाव में प्रचार से दूरी बना ली है इस समय सीनियर कॉंग्रेस लीडर दिगविजय सिंग का आत्म विश्वास जगमगाया सा है यही वज़ा है कि ना वो पार्टी के लिए जम कर प्रचार कर रहे हैं ना भाशन दे रहे हैं इन दिनों दिगविजय सिंग का एक वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें भोपाल में वो कारेकरताओं से बातचीत करते हुए कह रहे हैं जिसको टिकेट मिले चाहे दुश्मन को मिले जिताओ मगर मेरा काम केवल एक कोई प्रचार नहीं कोई भाशन नहीं मेरे भाशन देने स से तो कॉंग्रेस के बोर्ट कर सकते हैं इसलिए मैं जाता नहीं देखो आप देखते रहे होगा काम नहीं किया तो निबरी की सरकार ऐसे अकर कॉप देखते रहोगे जिसको टिकेट मिले चाहे दुश्मन को मिले जिताओ और मेरा काम केवल एक कोई प्रचार नहीं कोई भा मध्यप्रदेश विधान सभा चुनाव में कॉंग्रेस की समन्वे समीती के अध्यक्ष हैं लेकिन वे परदे के पीछे ही सक्रिये हैं राज्य में अभी मुख्य रूप से कमलनाथ जोतिरा दित्ति सिंध्या ही सक्रिये रूप से प्रचार करते नजर आ रहे हैं और दिगविजे सिंग की इतनी दुरदर्शा करेगी बेरागर के मूनलाइट गार्डन में परियावरन संरक्षन एवं प्रकरती प्रेम पर आयुजित कारिक्रम में हिस्सा लेने पहुचे मुख्यमंत्री शिवरास सिंग लेकिन उन्होंने कॉंग्रेस नेता दिगविजे सिं उनके पोस्टर नहीं लग रहे होडिंग कटाउट से गायब कर दिया गया उन्हें तबज्जों नहीं दिया जा रहा है कॉंग्रेस दिगविजे सिंग की कॉंग्रेस ऐसी दुरदशा करेगी मैंने कल्पना भी नहीं की थी प्रतिग्या सेवा कल्यान समीती के कारिक्रम में भाग लेने गए थे मुखमंती शिवरा सिंग्ग इस कारिक्रम में मीडिया को दूर रखा गया कारिक्रम में शामिल होने वाले लोगों के मॉबाइल फोन पर भी पावंदी लगाई गई थी ग्वालियर में कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी ने मोधी सरकार को आने हतो लिया और कहा कि केंदर सरकार किसानों का करजा माफ करने और रहात देने में नाकाम रही है राहूल ने ग्वालियर के अचलेश्वर मंदिर में पूजा पाठ किया और रोडशो किया दतिया पितामरा पीट से ग्वालियर चंबल में अपना चुनाव अभियान शुरू कर राहूल गांधी ग्वालियर पहुँचे अचले इश्वर मंदिर में पूजा पाट करने के बाद राहुल गांधी ने रोडशो किया और केंदर सरकार पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि जब कॉंग्रेस की सरकार केंदर में थी तब हमने किसानों का करजा माफ किया लेकिन मौजूदा सरकार किसानों की अंदेखी कर रही है इसके लिए उन्होंने पियम मोदी से एक मुलाकात का जिक्र किया उन्होंने बताया कि मैं किसानों की बात करने पियम आफिस गया था मैंने उनसे कहा कि आप बड़े उद्योग पतियों का करजा माफ कर रहे हैं तो आप किसानों को भी ऐसी ही रहत दीजे लेकिन उन्होंने एक शब्द भी नहीं बोला नरेंद मोधी जी की सरकार ने पिछले चार सालों में हिंदुस्तान के सबसे अमीर 15-20 उद्योग पतियों का तीन लाग पचास हजार करोड रुपया मांग किया है मेरे आकरे नहीं है सरकार के मंत्री ने कहा है यूपया की सरकार थी किसान हमारे पास आए उन्होंने मैं कहा देखिए हमारा भी आप कर्जा माफ कीजिए हम भी देश के लिए काम करते है बैंक के दर्वाजे हमारे बंद है एक दो साल पहले मैं मोधी जी के आफिस में गया एक ही बार गया हूँ सिर्फ एक बार में गया हूँ रेकॉर्ड देख लीजिए उनके आफिस का राहूल गांदी प्रधान मंत्री के आफिस में सिर्फ एक बार गये है मैंने उन्हें से कहा मोधी जी किसानों का कर्जा माफ कीजिए यह राहून का जवाब मतलब मुझे एक शब नहीं निकला उनके जनम दिन का मौका था इसलिए सारा परिवार उनके साथ था भारती जन्ता पार्टी के राष्ट्य अद्यक्षामिश शाहक ने जगदलपूर में कारेकरताओं की बैठक में खुले तौर पर रमन सिंग को चौती बार मुख्यमंत्री बनाने का एलान कर 36 गड़ में मुख्यमंत्री पत को लेकर उठी सभी आशंकाओं को खत्म कर दिया भारती जन्ता पार्टी में रमन सिंग के कद का आज भी 36 गड़ में कोई नेता नहीं है आज अपने जनम दिन के अफसर पर डोंगरगर इस्थित माई बमलेश्वरी के दर्शन करने परिवार सहित पहुचे रमन सिंग खासे उठ सही दिखाई दिये जिन में महाता के आशिरवात लिया चत्रेगड दिखास चत्रेगड दिखास आज परिवार गें और वोजे कुसी है महाता के आशिरवात से चत्रेगड लगातार इन 15 साल हो उने बोपाल के लिली टौकी चुरहाई के पास सजाए गई माकालका की जहाकी में रात को आरती के समयाग लग गई इससे जहाकी प्रांगरण में अफरा तफ्री मज़ गई आग लगने के कारणों का पता नहीं चल सका है जहांगीराबाद इलाके में लिली के पास रात को देवी जी की आरती चल रही थी कॉंगरेस नेता गोविन गोयल माता जी की आरती कर रहे थे बड़ी संख्या में लोग आरती में शामिल थे तब ही आरती के दौरान पंडाल के उपर की तरफ अचानक आग की लप्टे उठने लगी जिससे लोग घबरा गए लोग आरती बंद कर आग बुझाने में जुट गए आग बुझाने के दौरान जहाकी के चारो तरफ धुआ फैल गया सूचना मिलने पर पुलिस और नगर निगम का फायर अमला पहुँच गया और समय रहते आग पर काबू पा लिया श्री गणेश मा काल का उत्सबसमीती द्वारा सजाई गई जहाकी का आग लगने से पूरा पंडाल जल गया चुनाव से पहले चतरपुर पुलिस ने अवेश शराब का जखीरा पकड़ा है बताया जारा है शराब को पंजाब से 36 गड़ लाया गया था चतरपुर में थाना भगवा की पुलिस ने वाडर चेकिंग के दोरान अवैस शराब का जखीरा पकड़ा पुलिस को एक हजार पेटी अवैस शराब पकड़ने में सफलता मिली है हमारे समवाद अता दिपेंद गुपता ने बताया कि अवैस शराब ट्रक में लाद कर पंजाब से बिलासपुर ले जाने की सूचना पर भगवार टी आई ने दलबल के साथ कारवाही कर ट्रक को दबोच लिया बताया जा रहा है ये शराब 36 गड़ के चुनाख को प्रभावित करने के लिए भेजी जा रही थी मुक्बीर की सूचना पर टी आई सत्यनारांड भगत और पुलिस स्टाफ ने तबतरित कारवाही कर ट्रक को दबोच लिया और दो आरोपियों को भी गरफतार किया 36 गड़ के राजनन गाओ में नक्सलियों के IED ब्लास्ट के तीन जवान घायल हो गए यहाथसा उस वक्त हुआ जब सुरक्षावल सर्चिंग पर निकले हुए थे राजनन गाओ में रामगड की पहाड़ियों के पास आज ITBP वापुलिस की सयुक्त पार्टी सर्चिंग गश्ट पर थी उसी दोरान नक्सलियों दोरा IED ब्लास्ट कर गश्टी दल को नुकसान पहुचाने की कोशिश की गई जिसमें ITBP की 44 वी वाहिनी के तीन जवान बुरी तरहां गाहल हो गए गाहल जवानों के नाम हेड कॉंस्टिपल गोईल प्रकाश, आरक्षक सचिन कुमार और आरक्षक तडवी तीर सिंग बताए गए हैं चुनाव को अपन ध्यान में रखते हुए लगातार जो है पॉलिस पॉस्ट के द्वारा जो अन्दूनी चीत्रों में लगाता सर्चिंग केल रहा है और आमने स्वी कारवई चल दगी हैं अबुसिंग की कारवई चल दगी है इसी तारतर में में आज भी जो है पानाबरश है, पोहका है, पोश्टोला है प्लास्ट के ततकाल बाद घायलों को सुरक्षित निकाला गया और उचार करवाई गया तीनों जवानों की हालत खत्रे से बाहर बताई जा रही है पूरी खबर पर बात करने के लिए हमारे विशेश समवाद दाता संजीव पचारी फोन लाइन पर जोड़ चुके हैं संजीव क्या है पूरी खबर आज आज इसी घटना है सुवे की ये राजाव गाव जिले का मोला ग्राम धाना है यहां पर पुलिस करती वो निकले हुए थी चुनाव का माहूल है और पुलिस ओपनीं करती हर रोड को उसी दर्मियान यह ब्लाश हुआ है जम्बीर नहीं है माभजिव जिसके चुनाव के समय में इडी ब्लाश की जो घटना घटी है कहने कहीं बुख गोटाले में आरोपी रही डौकटर मनीशा शर्मा ने लखनवमे की आत्म हत्या 2015 में जाज अजिंसी ने मनीशा को गरफतार किया था मनिशा शर्मा 2009 में PMT एक्जाम में नकल के लिए सॉलवर बनी थी वहीं लखनव पुलिस का दावा सीनियर की प्रताड़ना के चलते मनिशा ने आत्मत्या की है खोशंगा वास से एक दुखत ख़वर अधिमान ने पत्रकार प्रमोद मिश्रा का शव कमरे में मिला यह शव तीन से चार दिन पुराना बताया जा रहा है प्रमोद मिश्रा सापताहिक सत रस्ते के बेताल नामक सापताहिक अखवार के संपादक थे प्रमोद का शव मिलने के बाद उनके कमरे को सील कर दिया गया है हमारे समबादाता आशुतोष सराठे ने बताया कि SDP मोहन सारवान के साथ FSL टीम फिंगर प्रिंट एक्सपर्ट ने मामले की जांश शुरू कर दी है पुलिस को जहां पत्रकार प्रमोद मिश्रा का शव मिला उस कमरे के बाहर गेट पर ताला लगा था इसलिए पुलिस हर एंगल से मामले की तफ्तीश कर रही है इस पुलिटिन में फिलहाल इतना ही आप देखते रहिए दखल न्यूज दखल आपके हक में आप देख रहे हैं दखल न्यूज